Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel thedivinelightoftarot. Guys, आज का जो हमारा वीडियो है उसका जो क्वेश्चन है या ये कह सकते हैं उसकी जो उसका ये जो टॉपिक है वो ये है कि आपके पा-, जो पार्टनर हैं करेंटली आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि आपके पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है अभी राइट नाउ। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और सेकंड टाइम आए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। और ये कलेक्टिव जनरल रीडिंग है, सबसे रिजोनेट नहीं करेगी। डिवाइन एंजल्स जिसको भी मैसेज देना साथ चाहते हैं ये उन्हीं के साथ रिजोनेट करेगी। तो फाइव ऑफ कप्स, अभी जो उनकी लाइफ में जो है उनको जो चल रहा है वो बता रही हूँ मैं कि उनकी लाइफ में अभी उनको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। पास्ट मेमोरीज़ में जा रहे हैं, पास्ट के बारे में सोच रहे हैं, पास्ट के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। जो उनके पास है उस पर फोकस नहीं कर रहे हैं और पिछली बातों को याद कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा उदास हैं, बहुत ज़्यादा सैडनेस में दिखाई दे रहे हैं और बहुत ज़्यादा शॉक मीन्स बहुत ज़्यादा पेन में हैं, बहुत ज़्यादा, अ, दुखी दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं, किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं अपनी लाइफ में, सही समय का इंतज़ार हो सकता है कर रहे हैं, किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं, अपने फ्यूचर को देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपको। और एस ऑफ कप्स का कार्ड है, एक न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं अपनी लव लाइफ में, एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। इस तरह की एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा पेन में हैं, बहुत ज़्यादा दुखी हैं, बहुत ज़्यादा सैड हैं। अब हम देखेंगे उनकी करंट फीलिंग क्या चल रही है।
बहुत सारे कार्ड्स निकल गए हैं, इतने सारे कार्ड्स मैं नहीं लूँगी। तो यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स, अभी करेंटली जो उनकी फीलिंग जो है वो यही चल रहे हैं, चल रही है कि स्टेबिलिटी चाहते हैं इस कनेक्शन में और आपको बहुत मिस करते हैं। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, मीन्स तुरंत एक्शन लेना चाहते हैं, तुरंत आगे बढ़ना चाहते हैं इस कनेक्शन में और आपको एक, आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, आपको एक वो अनमोल, अपनी लाइफ का एक अनमोल तोहफ़ा समझते हैं और आप से इस कनेक्शन में आगे बढ़ना चाहते हैं, स्टेबिलिटी चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, यहाँ पर आपका वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा हो सकता है आपको स्टॉक करते हो फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पे आपका स्टेटस देखते हो, आपकी डीपी देखते हो, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, आपका वेट कर रहे हैं, आपको चुपचाप ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, इस तरह की स्थिति में दिखाई दे रहे हैं। टेन ऑफ कप्स मीन्स आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, चीज़ों को क्लियर करना चाहते हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं और इस कनेक्शन में स्टेबिलिटी चाह रहे हैं आपके पर्सन। और यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, सेलिब्रेशन चाहते हैं। द डेविल का कार्ड है, बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव हैं आपको लेकर, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आपको बहुत ज़्यादा याद करते हैं, पिछली बातों को सोचते हैं और बहुत ज़्यादा मिस करते हैं आपको और एक आपके साथ एक बंधा हुआ सा फील कर रहे हैं, आपके बिना उनको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। और फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपको। उनको ये लगता है कि आपके साथ जो सेपरेशन है वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और फिर से वापस इस कनेक्शन में आना चाहते हैं, बट डरते हैं कहीं आप उनको रिफ्यूज़ ना कर दें अब। और टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, बहुत ज़्यादा बैलेंस, बहुत ज़्यादा परेशान है और बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, चीज़ों को सक्सेस चाहते हैं और अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा बैलेंस कर रहे हैं, अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा बैलेंस करके बैठे हुए हैं और सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। अब हम एक एक कार्ड को क्लैरिफाई करेंगे और अच्छे से कि एक्चुअली उनकी फीलिंग्स क्या चल रही हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स क्यों आया है? Please clarify God, four of wands क्यों आया है? कॉन्शियसनेस, बहुत ज़्यादा कॉन्शियसनेस है उनको इस चीज़ की कि स्टेबिलिटी चाह रहे हैं इस कनेक्शन को लेकर, बहुत ज़्यादा अवेयर हैं और बहुत ज़्यादा हो सकता है फोकस कर रहे हैं इस कनेक्शन पे। पेज ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है? पेज ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है? लेजीनेस, लेजीनेस जो उनको ये लगता है जो चीज़ें उन्होंने पहले जो है लेजीनेस दिखाई, जो पहले जिन चीज़ों पे उन्होंने फोकस नहीं किया उन चीज़ों पे फोकस करना चाहते हैं और अब बिल्कुल भी देर नहीं करना चाहते हैं और तुरंत आपके पास आना चाहते हैं, चीज़ों को क्लेरिफाई करना चाहते हैं। सेवन ऑफ पेंटिकल्स क्यों आया है God? Angels please tell me, seven of pentacles क्यों आया है? हारमोनी, और हारमोनी चाहते हैं मीन्स एक बैलेंस चाहते हैं, वेट कर रहे हैं और बैलेंस करके चल रहे हैं अपने इमोशंस को, बहुत, अ, अपने इमोशंस को बैलेंस करके वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं आपका। सेलिब्रेशन, टेन ऑफ कप्स इसलिए आया सेलिब्रेशन, आपके साथ कमिटमेंट करना चाहते हैं, आपके साथ सीरियसली इस कनेक्शन को ले रहे हैं और सीरियसली आगे बढ़ना चाहते हैं। और अब उनको ये लगता है कि आपके बिना वो रह नहीं सकते हैं, आप ही उनका, आपके, आप ही जो हैं वो उनके लाइफ पार्टनर हैं।
Conditioning, three of cups, conditioning means celebration चाहते हैं, आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, बट दिखाते कुछ हैं और चल कुछ रहा है अंदर। आपके लिए बहुत सीरियस हैं, लेकिन इन चीज़ों को दिखाते नहीं हैं, शो नहीं कर रहे हैं चीज़ों को अभी। पोस्टपोनमेंट, पोन। अब हम देखते हैं कि Guidance क्या है, इस कनेक्शन को लेकर क्या Guidance है, क्या ऐसा करें कि गा-, ये जो यूनियन है वो जल्दी से जल्दी हो। ध्यान करें आप, आप ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन करें। मेडिटेशन करेंगे तो जो भी, अ, रीयूनियन में या जो भी आपके इस कनेक्शन को लेकर ब्लॉकेज आ रहे हैं वो क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट जो है तंत्र, आपको अपनी मस्कुलाइन एनर्जी और फेमिनाइन एनर्जी को बैलेंस करके चलना है। अगर आप अपनी, अ, जो मस्कुलाइन एनर्जी और फेमिनाइन एनर्जी को बैलेंस यदि आप करते हैं तो ये यूनियन और जल्दी होगा। और दूसरा जो कार्ड है तीसरा, वो ये है प्राणायाम। प्राणायाम करें आप, और ये जो आपका जो बैलेंस है, अगर आप प्राण-, प्राणायाम करेंगे, ध्यान करेंगे तो ये जो एनर्जी है आपकी बहुत जल्दी बैलेंस हो जाएगी। और जब ये सब चीज़ें बैलेंस होंगी, आप पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करेंगे, और जब पॉजिटिव चीज़ें अट्रैक्ट होंगी तो डेफिनेटली जो भी ब्लॉकेज आ रहे हैं इस कनेक्शन में वो सारे ब्लॉकेज जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। I hope कि ये रीडिंग आपसे रिजोनेट करे। अगर रिजोनेट करे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Om Sai Ram. Have a nice day.